SUPREME COURT में अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि पहले स्पीकर का डिसीजन हो जाने दीजिए, अगर वो गलत हो तब SUPREME COURT आने की कोई जरूरत होगी। लेकिन इस पर जज सूर्यकांत ने कहा है कि नबाम रेबिया केस जो है वो इस सारे मुद्दे को डिसाइड कर चुका है। यानी कि जज ने सुनते वक्त अभिषेक मनु सिंघवी जी को रोका और कहा कि आप चाह रहे हैं गलत डिसीजन हो जाए, जो उनकी आर्ग्यूमेंट थी। इस पर नबाम रेबिया का जो केस है वो पूरी तरह से बताता है कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का क्या रोल रहना चाहिए। और यही आर्ग्यूमेंट दिया था नीरज किशन कौल, जो एकनाथ शिंदे गुट के आ, बड़े वकील थे, और उन्होंने कहा था कि नबाम रेबिया में यह कहा गया है कि जिस स्पीकर के तहत खुद ही असंतोष का एक पिटीशन रखा गया हो, वो कैसे किसी और MLA को डिस्क्वालीफाई करने का कोई भी कार्रवाई कर सकता है। जज ने इसी पर कहा। अब जो मनु सिंघवी जी हैं वो आर्ग्यू कर रहे हैं article 212। article 212 की अब बहस चल रही है SUPREME COURT में। article 212 क्या कहता है हम अपने दर्शकों को अभी थोड़ी देर में बताएंगे, आ, लेकिन article 212 के ऊपर बहस चल रही है और ये article 212 जो है आ, वो बताता है कि आ, आ, कोर्ट जा नहीं सकता प्रोसीडिंग्स ऑफ द लेजिस्लेचर में। तो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं abhishek manu singhvi के कोर्ट जो है वो लेजिस्लेचर में जो हो रहा है उस पर वो अपनी कोई विशेष टिप्पणी नहीं कर सकते और उसमें इंटरफियर भी नहीं कर सकते, कोई दखल नहीं कर सकते। ये अभिषेक मनु सिंघवी का आर्ग्यूमेंट है article दो दो सौ बारह के तहत। लेकिन नबाम रेबिया का जो केस है उसे कोट किया जा रहा है जज द्वारा। तो इस वक्त दोनों पहलुओं पर आर्ग्यूमेंट्स चल रही हैं, बहस चल रही है। तीन मुद्दे उठाए थे eknath shinde की तरफ से नीरज किशन कौल ने। वो सबसे पहला था कि जिस स्पीकर के ऊपर खुद अविश्वास का प्रस्ताव हो वो कैसे किसी को भी लंबित करने का या डिस्क्वालीफाई करने का फैसला ले सकता है। दूसरा, डिस्क्वालिफिकेशन के फैसले के लिए 48 घंटे का समय दिया गया, जबकि 7 दिन Maharashtra लेजिस्लेटिव असेंबली के रूल्स के तहत बताया गया है कि ये 7 दिन का समय होना चाहिए। और तीसरी बात जो उन्होंने कही कि उनको कहीं ना कहीं थ्रेट है, उनके ऊपर इस तरह का अटैक हुआ है Maharashtra में, इसलिए वो Maharashtra वापस नहीं जा पा रहे। और दूसरी तरफ abhishek manu singhvi कह रहे हैं कि नबाम रेबिया केस इस पर नहीं होगा, इस पर article 212 है जो 1949 का आर्टिकल है, संविधान में, जिसमें कहा गया है कि कोई भी कोर्ट लेजिस्लेचर के किसी भी मामले में दखल नहीं दे सकता। जज कहता है कि जज ने अब ये कहा कहा कि हम प्रोसीजर पर नहीं जा रहे, हम प्रोसीजर में बिल्कुल दखल नहीं दे रहे, हम जो इस वक्त कर रहे हैं कि वो प्रोसीजर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, उसकी बात और उसकी वैलिडेशन हम देख रहे हैं इस वक्त। तो जज सूर्यकांत ने कहा हम प्रोसीडिंग्स की तो बात ही नहीं कर रहे क्योंकि अब तक कोई प्रोसीडिंग हुई नहीं है Maharashtra असेंबली में। ये तो एक प्रस्ताव है जो भेजा गया है, नोटिस भेजे गए हैं, ये नोटिस लीगल है कि नहीं अभी तो फैसला इस पर होना है कि ये नोटिस लीगल है कि नहीं। अभी तक कोई भी कार्रवाई असेंबली के फ्लोर पर नहीं हुई है, इसलिए जज ने कहा कि Supreme COURT लेजिस्लेचर में कतई कतई दखल दे ही नहीं रहा। बहुत बड़ा बहुत बड़ा आ, बड़ी बात कही है जज सूर्यकांत जी ने अभी आ, Supreme COURT पे। उन्होंने कहा कि हम प्रोसीडिंग्स में नहीं दे रहे हैं दखल, इस वक्त सिर्फ इतना देखना है कि जो नोटिसेस दिए गए हैं वो आ, संविधान के हिसाब से हैं या नहीं, उस पर प्रोसीडिंग आगे होनी चाहिए या नहीं। प्रोसीडिंग का कोई भी इस वक्त सवाल नहीं उठता क्योंकि Maharashtra की असेंबली बुलाई नहीं गई है, प्रोसीडिंग शुरू नहीं हुई है और लेजिस्लेचर की जो प्रोसीडिंग होती है वो असेंबली के फ्लोर पर होती है। ऐसा अभी कुछ भी नहीं हुआ है, ऐसा जज का ऑब्जर्वेशन इस वक्त आ रहा है। तो तमाम बहस के पहलू इस वक्त रखे जा रहे हैं। एक तरफ नीरज किशन कौल हैं, एक तरफ अभिषेक मनु सिंघवी हैं और मनु सिंघवी जी कह रहे हैं कि 212 संविधान का जो आर्टिकल नंबर 212 है वो Supreme COURT को या किसी भी कोर्ट को दखल देने की इजाजत नहीं रखता, लेकिन जज ने कहा कि हम तो अभी प्रोसीडिंग्स में गए ही नहीं हैं। Uh, मैं इस वक्त जाना चाहती हूं, अंकित त्यागी मेरे सहयोगी आ, हमारे साथ जुड़ रहे हैं मुंबई से। आ, अंकित त्यागी, ये बहुत बड़ी बात है आ, क्योंकि अभिषेक मनु सिंघवी का कहना है कि कोर्ट दखल नहीं दे सकता असेंबली पर जो चल रहा है, जो फ्लोर ऑफ द हाउस में प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, लेकिन जज ने यह कह दिया कि अभी तो प्रोसीडिंग शुरू हुई भी नहीं है, लीगैलिटी ऑफ प्रोसीडिंग जिसका आ, जिसकी चर्चा चल रही है अभी तो उसी पर बहस है।
जी
आ, ये बड़ा मुद्दा है कानूनी।
जी जज ने, जस्टिस सूर्यकांत ने नाविका जी बिल्कुल जो दायरा है इसका बिल्कुल क्लियर कर दिया है। वो सीधा सीधा कहते हैं कि डिप्टी स्पीकर के पास क्या अभी अधिकार है डिस्क्वालिफिकेशन पिटीशन को टेंथ शेड्यूल जो है उसमें नोटिस के बाद रिमूवल का अंडर कॉन्स्टिट्यूशन अंडर आर्टिकल 179 या नहीं। हम इसके ऊपर बात कर रहे हैं, हमारा इशू बहुत लिमिटेड है, हम इस दायरे में ही रख के बात करेंगे। एक बार फिर से अभिषेक मनु सिंघवी ने जो जजमेंट है जो आर्टिकल 212 से डील करता है उसको पढ़ना शुरू करा है। वो अभी भी अपनी इसी बात दलील पर लगे हुए अब आपको आगे बढ़ा रहे हैं कि अगर जब तक स्पीकर ने कोई फैसला लिया नहीं तो कोर्ट का इसमें इंटरवेंशन किस बात पर हो सकता है। आ, ये जो भी असेंबली के फ्लोर पर डिसाइड होना है या स्पीकर को डिसाइड करना है वो पहले स्पीकर को डिसाइड करने दीजिए, फिर आप इंटरवीन कीजिएगा। और जज ने कहा है कि हमारा दायरा बहुत लिमिटेड है, हम इस बात में पढ़ ही नहीं रहे, उनके अधिकारों में जा ही नहीं रहे, हम ये देख रहे हैं कि क्या डिस्क्वालिफिकेशन की जो प्रोसीडिंग है वो अंडर टेन शेड्यूल इस्तेमाल कर सकता है।
अंकित जी, बड़ी बात बड़ी बात और जज ने कही इस वक्त। उन्होंने कहा कि जिस जजमेंट का हवाला दिया अभिषेक मनु सिंघवी जी ने कोहोतो जजमेंट का, वो कह रहे हैं कि वो कोहोतो जजमेंट में तो कहीं पर भी स्पीकर का दायरा चैलेंज ही नहीं हुआ था, लेकिन यहां पर स्पीकर का खुद का दायरा चैलेंज हुआ है, उनकी अथॉरिटी डिप्टी स्पीकर की चैलेंज्ड है, इसलिए ये कोर्ट प्रोसीडिंग्स की बात नहीं है, ये स्पीकर की अथॉरिटी का चैलेंज है जो नबाम रेबिया केस में हुआ था। और इसलिए शायद नीरज किशन कौल ने जो नबाम रेबिया केस में ये मुद्दा उठाया था, शायद इस जजमेंट पर जजेस को भी ज्यादा भरोसा है बजाय इसके कि जो अभिषेक मनु सिंघवी ने कोहोतो जजमेंट की बात कही। और कह जज ने कहा है, जज सूर्यकांत जी कह रहे हैं कि कोहोतो जजमेंट में अथॉरिटी ऑफ स्पीकर चैलेंज नहीं हुई थी, यहां पर डिप्टी स्पीकर की अथॉरिटी चैलेंज की गई है, इसलिए शायद नबाम रेबिया केस ज्यादा फिट बैठता है इस आर्ग्यूमेंट पर। ये तमाम दलीलें दी जा रही हैं इस पर इस वक्त कोर्ट में, लेकिन जज जो ऑब्जर्वेशन दे रहे हैं उससे कुछ ऐसा समझ आ रहा है कि कोहोतो जजमेंट से ज्यादा नबाम रेबिया जजमेंट जो है वो एप्लीकेबल होगा।